नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ravi खरघाटे और मेरा YouTube channel mechanic Gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं LIOGONG 835 Loader का Brake Shu कैसा ओपन करते हैं और ब्रेक सिलेंडर का सील कैसा चेंज करते हैं। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में बताया था कि हमारे Workshop में कौन सी कौन सी गाड़ी खड़ी है और कौन सा कौन सा मशीन खड़ी है। हमने एक वीडियो अपलोड किया था हमारे Workshop. अगर अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, या तो आई बटन को क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, आप हमारे YouTube channel mechanic Gyan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाया करेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना दोस्तों। चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम आ चुके हैं लोडर के व्हील के पास और सबसे पहले हमें ब्रेक पाइप खोलना है, जैसे कि देख सकते हैं आप स्क्रीन पे। और उसके बाद में जो ब्रेक डिस्क पे बोल्ट लगा हुआ है, टोटल सात बोल्ट लगे हुए हैं चौबीस नंबर के, उस सातों बोल्ट को ओपन कर लेना है और उसके बाद में Brake Shu असेंबली को बाहर निकाल लेना है। दोस्तों, ब्रेक डिस्क के सारे बोल्ट खुलने के बाद में आपको Brake Shu असेंबली को अच्छे से पकड़ के रखना है। बहुत भारी है यह, पूरा असेंबल बाहर आ जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है कि हाथ पैर पे ना गिराए, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने सारे Brake Shu असेंबल के बोल्ट को ओपन कर लिया है और चलिए हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं ये Brake Piston के बीच में Brake Shu लगा हुआ है। चलिए इस दोनों Brake Shu को निकालते हैं और आप देख सकते हैं इस Brake Shu की कंडीशन क्या हो गई है, Brake Shu कितना घिस चुका है। उसके बाद हमें ये दोनों साइड के दो दो प्लेट लगे हुए हैं, उस दोनों प्लेट के बोल्टों को ओपन कर। इस Brake Shu असेंबल में टोटल चार पिस्टन लगते हैं और चार पिस्टन के चार ही कैप लगते हैं, जिसमें तीन कैप प्लेन होते हैं और एक जिसमें ब्रेक ऑयल पाइप लगता है। तो देख सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों इस कैप को खोलकर पिस्टन को बाहर निकालना है और बाहर निकालने के बाद में पिस्टन जिस पे चलता है उस जगह Brake Piston का सील लगता है। चलिए हम सबसे पहले पिस्टन को बाहर निकाल लेते हैं एक एक करके और उसके बाद में हम बताते हैं आपको कि किस प्रकार की सील लगती है, ठीक है। दोस्तों, पिस्टन को निकालने के लिए हमने जो बोला था कैप निकालना है एक साइड का, दोनों कैप, और दूसरे साइड से पिस्टन के ऊपर हल्की हल्की चोट मारना है, पिस्टन बाहर निकल जाएगा। तो देख सकते हैं कितनी आसानी से पिस्टन बाहर निकल चुका है और एक पिस्टन और बचा है, चलिए हम उसे भी निकाल लेते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमने चारों के चारों पिस्टन को बाहर निकाल लिया है।
तो देख सकते हैं चारों पिस्टन बाहर निकल चुका है और कैप में, हर कैप में एक ओरिंग लगा हुआ है। तो देख सकते हैं इस जगह पे जंग चढ़ा हुआ है, हम उसे बाद में क्लीन कर लेंगे। और हमने कहा था कि ब्रेक पाइप इस कैप के ऊपर लगता है। इस कैप और पिस्टन के बीच में एक होल दिया हुआ है जो कि ऑयल सप्लाई करता है। ठीक है, देख सकते हैं थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है, चलिए हम थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं और आपको होल दिखाते हैं। तो देख सकते हैं एक राइट में एक लेफ्ट में और दूसरे साइड में भी सेम उसी प्रकार से होल दिया हुआ है। जब ये हम सारा फिटिंग कर लेंगे पिस्टन और रिंग और सील फिटिंग करने के बाद में इस जगह से हमें ब्रेक का एयर निकालना होगा। देख सकते हैं दोनों साइड में एक लेफ्ट में और एक राइट में ब्रेक निप्पल दिया हुआ है, उस जगह से हमें एयर निकालना होगा। और कैप के ऊपर पिस्टन इस प्रकार से फिट होता है। जैसे ही ऑयल का प्रेशर पड़ता है वो पिस्टन ऊपर दबाता है। जब ऑयल का प्रेशर पिस्टन को दबाता है उस समय Brake Shu डिस्क को दबाता है। तो डिस्क क्या है, डिस्क की जो घूमने की जो कैपेसिटी धीरे धीरे कम होती है और उससे ब्रेक लग जाती है। ठीक है, तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि इसका सील कैसा रहता है और किस जगह पे फिट होता है। तो देख सकते हैं एक पिस्टन के जगह पे दो सील लगते हैं और एक लगता है कैप में। ऐसे ही टोटल एक सिलेंडर पे तीन ओरिंग लगते हैं। टोटल ऐसे ही बारह ओरिंग लगते हैं, जो कि इसमें चार तो मेन सील है और चार डस्ट कवर और चार ओरिंग है। ठीक है, तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी प्रकार की मशीनरी और व्हीकल रिपेयरिंग का वीडियो अपलोड करते हैं हमारे mechanic Gyan चैनल में, जो कि आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के एक वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।